हेलो एवरीवन, Jamia मिल्लिया इस्लामिया में खासकर eleven science arts and commerce का एंट्रेंस एग्जाम जो भी स्टूडेंट दिए थे, फाइनली आज रिजल्ट आ चुका है। जैसे कि मैंने मॉर्निंग के वीडियोज़ में आपको बताया था कि हो सकता है आज शाम तक या कल तक आपके रिजल्ट्स आ जाएंगे, तो फाइनली आपका रिजल्ट आ चुका है। और अभी हम आपको रिजल्ट कैसे चेक करना है वो बताएंगे, कई सारी चीज़ें बताएंगे। जैसे पहले ही कि रिजल्ट कैसे चेक करें वो, इसके अलावा रिजल्ट में दो तीन चीज़ें मेंशन होगा, जैसे कि किस डेट में एडमिशन है, कौन कौन से बच्चों का सिलेक्शन हो, किसका नाम वेटिंग में आया है, और जिन बच्चों का सिलेक्शन नहीं हुआ है, जिन बच्चों का नाम नहीं है उनको क्या करना होगा, इन सब के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, हेल्पफुल है आपके लिए। वीडियो एंड तक देखिएगा और वीडियो को लाइक भी कर लीजिएगा। अच्छी बात यह है कि इस बार हमारे स्टूडेंट कहीं ना कहीं स्टूडेंट फॉर कोचिंग के पार्ट थे और जिन्होंने eleven science arts and commerce की तैयारी किए थे उनका भी इस बार सिलेक्शन हुआ है, तो जो कि कुछ देर बाद हम पोस्ट करेंगे। ये रहा, इस लिंक से आपका रिजल्ट चेक होगा। आप इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे इसके ऑफिशियल साइट पर आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद इस तरीके का आइकन दिखेगा, देन आपको इस लिंक पे जाना होगा। यहाँ पे सबसे पहले आप क्या करेंगे, ये वाला सेक्शन पे जाकर ये सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्लास सेलेक्ट करिएगा, तो आपका commerce का तो आप चेक कर चुके हैं। यहाँ पे हम पहले साइंस का दिखाएंगे रिजल्ट, देन फिर आर्ट्स का दिखाएंगे और फिर आपको बताएंगे। कैप्चा डालते ही इस तरीके से सर्च बार पे क्लिक करेगा। देखिए अब इस तरीके से तीन लिस्ट शो कर रहा है। एक है सीनियर सेकेंडरी का, दूसरा है सैयद आबिद का, तीसरा है गर्ल्स सीनियर सेकेंडरी का। तो पहले हम सैयद आबिद का दिखा देते हैं, फिर इस तरीके से आ, मतलब एक एक तो मैं पहले ही बता दूं कि एडमिशन का डेट सबका एक होगा, मतलब सबका कॉमन होगा, अलग अलग नहीं होगा। आ, ऐसे ही चाहे वो इलेवन साइंस वाले हो या सैयद आबिद के कैंडिडेट्स हो या गर्ल्स सीनियर सेकेंडरी के स्टूडेंट हो। अभी ये पीडीएफ डाउनलोड हो रहा है, डाउनलोड होने में थोड़ा सा टाइम ले रहा है ये। चलिए अब हम इसको फाइनली ओपन करते हैं। ओपन जैसे ही करेंगे, अभी ये ओपन हो रहा है जी। देखिए आज सिक्सटीन मई है और आज के डेट में अपडेट हुआ है। एडमिशन का डेट जो है सत्ताईस मई से तीस मई के बीच में होगा, यानी चार दिन। कहाँ होगा? सैयद आबिद सीनियर सेकेंडरी के बिल्डिंग में होगा। ये सारे document at the time of admission लगेंगे। डॉक्यूमेंट क्या क्या लगेंगे मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है, बस इन शॉर्ट में आपको समझा दें। एडमिट कार्ड, फॉर्म जो अप्लाई किए वो, और पासपोर्ट साइज फोटो, टेंथ की marksheet, birth certificate, Aadhaar card. इसके अलावा सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म जो है, अगर आप मुस्लिम कैटेगरी से हैं तो मुस्लिम कैटेगरी का फॉर्म फिल करना पड़ेगा, जो कि प्रोस्पेक्टस में है। डॉक्यूमेंट से रिलेटेड जो मैंने वीडियो बनाया था उसका देख लीजिएगा। अगर पीडब्ल्यू है उनका आपको कैटेगरी कश्मीरी माइग्रेंट को माइग्रेंट होने का सर्टिफिकेट, कश्मीरी स्टूडेंट अगर हैं तो domicile, character certificate, transfer certificate देना पड़ेगा, और अगर गैप है तो गैप का एफिडेविट देना पड़ेगा, और ब्लड ग्रुप का सर्टिफिकेट देना पड़ेगा। ये सभी डॉक्यूमेंट ओरिजिनल के साथ साथ जिरोक्स लेकर जाएंगे। ठीक, नेक्स्ट बात करें तो आगे का सीन समझा रहे हैं। ये है इस बार सैयद आबिद का कट ऑफ। आप इस बार चेक कर सकते हैं कि सैयद आबिद का भी कट ऑफ इस बार हाई है। जैसे मैंने आपको बोला था कि इस बार जो 80 प्लस रहने वाला हो कट ऑफ, और ऐसा ही हुआ है। ये सैयद आबिद का कट ऑफ है और सैयद आबिद में जो बच्चे सेलेक्ट हुए कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं। टोटल ये जो रिजल्ट है वो पे, जो पेजेस है वो 54 पेजेस का पीडीएफ है। और इस तरीके से कैटेगरी वाइज जो स्टूडेंट सेलेक्ट हुए हैं उसका नाम देख सकते हैं। जहाँ पे भी जिस भी पीडीएफ में सेलेक्टेड कैंडिडेट का नाम है, इसका मतलब उन बच्चों का सिलेक्शन हो चुका है। और इसके बाद यहाँ से आप वेटिंग लिस्ट में देखेंगे। अब मैं बता रहा हूँ, देखिए यहाँ पे तीन तरीके के बच्चे हैं। एक तो वो है जो उनका सिलेक्शन हो चुका है, एक वो है जिनका वेटिंग में, और एक वो भी स्टूडेंट जिनका सिलेक्शन ही नहीं हुआ है। तो जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ उनका अब कुछ नहीं हो सकता है, वो अब अगले साल ट्राई करें, वरना कुछ और सोचें। जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है, ना ही वेटिंग में आया हुआ, ना ही सेलेक्टेड लिस्ट से, पर जिनका नाम वेटिंग लिस्ट में है उनको अब इंतजार करना पड़ेगा सेकंड लिस्ट आने का। फिर कहेंगे सेकंड लिस्ट कब आएगा, तो सेकंड लिस्ट हो सकता है जून के फर्स्ट वीक में, क्योंकि मई चल रहा है तो जून के फर्स्ट वीक में आपका सेकंड लिस्ट आएगा। जब आएगा तो आपको पता। वेटिंग कैसे क्लियर होता है, बस जब ये सेलेक्टेड वाले बच्चे अगर एडमिशन नहीं लेंगे तो वो सीट को फुल वेटिंग लिस्ट वालों से किया जाएगा। टॉप पे जिसका रैंक होगा वेटिंग में उनको पहले मौका मिलेगा। तो ये मैंने आपको बता दिया सैयद आबिद का जो रिजल्ट था वो। ऐसे ही अब हम आपको गर्ल्स सीनियर सेकेंडरी का दिखा देते हैं कि किन किन बच्चों का, किन किन कैंडिडेट्स का, स्टूडेंट का सिलेक्शन वो दिखा देते हैं। एंड then फिर उसके बाद फिर ये रहा। तो अभी डॉक्यूमेंटेशन को लेकर मैंने से देखिए इलेवन साइंस में इनका भी एडमिशन का डेट सेम है, बट इनका जो एडमिशन होगा जामिया गर्ल्स सीनियर सेकेंडरी वाला बिल्डिंग में होगा। और डॉक्यूमेंट को लेकर सबका एक ही अलग नहीं है, मतलब डॉक्यूमेंट सबका एक ही ज़रूरत पड़ेगा। ये रहा देखिए गर्ल्स सीनियर सेकेंडरी का भी कट ऑफ आप देख सकते हैं कितना हाई है। सैयद सैयद आबिद सबसे ज़्यादा, मतलब सैयद आबिद का टाइट उससे ज़्यादा देखिए गर्ल्स का उससे थोड़ा बहुत कम है। एंड then फिर अब आते हैं सीनियर सेकेंडरी, यानी कि सबसे ज़्यादा अगर किसी का कट ऑफ रहने वाला होता है तो वो होता है सीनियर सेकेंडरी का। उसके बाद आपको गर्ल्स सीनियर सेकेंडरी का दिखेगा एंड then फिर उसको बाद सैयद आबिद का दिखेगा। तो अभी हम इसको भी दिखा देते हैं आपको। अगर आप ये पीडीएफ एसेस करना चाहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ से आप एसेस कर सकते हैं। साथ ही अगले साल के लिए अगर तैयारी करना चाहते हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए जैसे मैंने आपको बताया था कि इस बार 80 प्लस आपका रहने वाला होगा, देखिए इस बार ऐसा ही है, मतलब 87, 86, 87, 88, तो मतलब ज़्यादा डिफरेंसेस नहीं। मैंने पहले ही बोला था कि देखिए कट ऑफ में ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है। इसमें भी देखिए इन स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ है। अब इनको कुछ नहीं करना है, इनको एडमिशन जाकर ले लेना है बस, और ज़्यादा कुछ नहीं करना है। आ, बाकी ये कि कोई भी डाउट्स क्वेरी होता है, अगर आपको यहाँ पे इसको सॉल्व नहीं हो पा रहा है तो आप, मैं व्हाट्सअप नंबर बता रहा हूँ, आप इस नंबर पे व्हाट्सअप कर लीजिएगा। जिस भी कैंडिडेट का सिलेक्शन हो चुका है वो भी व्हाट्सअप कर सकते हैं, कोई डाउट्स हो उसको इशू हो कुछ, या जिनका वेटिंग में है वो पूछ सकते हैं। जिनका सिलेक्शन है उनका कोई अब राइट ही नहीं बनता है कि वो हमसे पूछे, क्योंकि अब आप अगले साल कोई फ़ायदा नहीं है आप किसी से पूछे कि हमारा होगा कि नहीं होगा। जिनका होना था उनका सिलेक्शन हो गया है, जिनका नहीं होना था वो जिनका नाम नहीं आया है। तो ये सब चीज़ें हैं। वीडियो जाहिर सी बात आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल है, लाइक कीजिएगा और अगले साल के लिए अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो जो नंबर मैंने बताया उसे व्हाट्सअप कर लीजिएगा। Thank you.